दोस्तों हमारे चैनल ज्ञान भंडार में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम जानेंगे मुंबादेवी मंदिर के बारे में, लेकिन दोस्तों इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले और बगल में जो बेल आइकन है उस पर प्लीज क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे आगे आने वाले सभी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दक्षिण mumbai के भूलेश्वर इलाके को mumbai की काशी कहा जाता है। यहाँ स्थित मुंबादेवी मंदिर में दर्शन करने देश के कोने-कोने से लोग आते हैं। श्रद्धालुओं की ऐसी मान्यता है कि यहाँ पर श्रद्धा भाव से जो मन्नतें मांगी जाती है वे अवश्य पूरी होती हैं। इसलिए रोजी रोटी की तलाश में जो भी mumbai आता है वह मुंबादेवी की दर्शन करके आशीर्वाद लेता है। इससे उसे शहर में जीवन यापन के लिए रोजगार भी मिलता है। ऐसे भी प्रमाण मौजूद हैं जो खाली हाथ शहर में आए थे, लेकिन मुंबादेवी की आशीर्वाद से उच्च पदों पर आसीन हुए। शेर पर विराजमान मुंबादेवी की नारंगी चेहरे वाली रजत मुकुट से सुशोभित मूर्ति को यहाँ आने वाला निहारता रह जाता है। मंदिर के गर्भगृह के मुख्य द्वार पर गणेश की मूर्ति है। इसके अलावा मंदिर के भीतर जहाँ देवी विराजमान है वह चांदी की है। श्रद्धालुओं के लिए मंदिर पर खुलने से पहले देवी की श्रृंगार किया जाता है। देवी की मूर्ति पर मुकुट के अलावा नाक की लौंग और सोने का हार पहनाया गया है। मंदिर के बाईं ओर जगदम्बा और अन्नपूर्णा देवी की मूर्ति स्थापित की गई है। देश की आर्थिक राजधानी mumbai नामकरण मुंबादेवी के नाम पर ही हुआ है। ये मुंबादेवी की ही कृपा है कि भूलेश्वर में उनके वास ने ही उस इलाके को देश का सबसे समृद्ध क्षेत्र बनाया है। स्थानीय लोगों के अनुसार क्षेत्र के व्यावसायिक प्रतिष्ठानों और निवासी इमारतों की रक्षा करती हैं। इसलिए इतना समृद्ध और भीड़-भाड़ वाला इलाका होने के बावजूद क्षेत्र में कोई लूटपाट और बड़ी दुर्घटना नहीं होती है। एकता के प्रतीक है मंदिर। mumbai में शुरू में मछुआरों की बस्ती थी, इन्हें यहाँ कोली कहते हैं। मुंबादेवी इसी समाज की कुल देवी हैं। अपने कुल देवी के कृपा के चलते कोली समाज को समुद्र से कोई नुकसान नहीं हुआ। अतीत में जिस कुल देवी की पूजा अर्चना कोली समाज के लोग करते हैं, वहां पर आज सबसे अधिक उत्तर भारतीय समाज के लोग दूर दूर से दर्शन करते हैं। साथ ही मुंबादेवी में अन्य समाज के लोग उतनी श्रद्धा है जितनी कोली और उत्तर भारतीयों की है। इसे लोग देश के एकता का प्रतीक भी मानते हैं। मंदिर के प्रशासकीय अधिकारी हेमंत जाधव बताते हैं कि मंदिर में छह बार आरती की जाती है। देवी के भोग लगाने के लिए मंदिर की ऊपरी मंजिल पर रसोई में पकवान बनता है। भोग में पूरी भाजी, दो सब्जी, दाल, चावल और एक मिठाई नियमित रूप से बनाया जाता है। मंदिर में सोलह पुजारी कार्यरत हैं, लेकिन राहत में मंदिर में निवास करना वर्जित है। मंदिर बंद करने के बाद पुजारी अपने घर जाते हैं, सुबह चार बजे आ जाते हैं। मंदिर के ऊपर लगे पताके को हर महीने में बदला जाता है।
जादव के अनुसार मंदिर में प्रतिदिन 10 से पंद्रह हजार श्रद्धालु दर्शन करने के लिए आते हैं। छुट्टी के दिनों में ये संख्या दो से तीन गुना बढ़ जाती है, जबकि चैत्र और अश्विन नवरात्र में श्रद्धालुओं की संख्या पचहत्तर हजार से अधिक होती है। नवरात्र और विशेष अवसरों पर मंदिर को फूलों से सजाया जाता है। भीड़ संभालने के लिए विशेष प्रबंध किए जाते हैं। मंदिर में पटोत्सव के रूप में फरवरी में विशेष कार्यक्रम के आयोजन किए जाते हैं। चढ़ावे के रूप में जो सोने चांदी की वस्तुएं चढ़ाई जाती है, उसका मंदिर प्रबंधन देवी के लिए आभूषण बनवाती है। साथ ही नकद राशि आय चढ़ावे का उपयोग चैरिटी में भी किया जाता है। मंदिर के प्रबंधन के लिए मुंबा देवी मंदिर चैरिटी ट्रस्ट बना हुआ है। कोली समाज ने बोरी बंदर में मुंबा देवी की स्थापना की थी। वर्तमान में जहां सी एस टी स्टेशन, पूर्व में विक्टोरिया टर्मिनस इमारत है, पहले ठीक उसी स्थान पर मुंबा देवी मंदिर था। लेकिन अंग्रेजों के शासनकाल में सन उन्नीस सौ अठारह में मुंबा देवी को मरीन लाइंस के पास स्थित kalbadevi के बीच बाजार में स्थानांतरित कर दिया। यहाँ पर पूरे विधि से मंदिर में मुंबा देवी की प्राण प्रतिष्ठा की गई। जब मंदिर यहाँ स्थानांतरित हुआ था, तब इसके तीन तरफ बड़े तालाब थे, जो अब नहीं है। मंदिर परिसर में मिठाई विक्रेता माणिकलाल मिश्र बताते हैं कि ये मुंबा देवी का आशीर्वाद ही है। यहाँ पर प्रसाद के रूप में बेची जाने वाली मावा बर्फी बहुत प्रसिद्ध है। मावा बर्फी की मिठाई सभी जगह बनाई और बेची जाती है, लेकिन जो स्वाद यहाँ की बर्फी में आती है वह कहीं और बनाई गई बर्फी में नहीं आती है। दोस्तों, अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि हम आपके लिए ऐसे ही अच्छे वीडियो लाते रहें।